प्रतिदिन नियम से मंदिर जाने वाली महिला ने अचानक मंदिर न आने के लिए कहने पर पुजारी जी ने क्या काम करने को कहा, जिससे महिला ने फिर से मंदिर आना प्रारंभ कर दिया। एक महिला रोज मंदिर जाती थी और बड़ी श्रद्धा पूर्वक पूजा किया करती थी। एक दिन उस महिला ने बड़े दुखी होकर पुजारी जी से कहा, पुजारी जी, कल से मैं मंदिर नहीं आऊँगी। यह सुनकर पुजारी जी ने पूछा, क्यों? तब महिला बोली, मैं प्रतिदिन यह देखती हूँ कि कुछ लोग मंदिर प्रांगण में अपने मोबाइल, अपने व्यापार एवं लेन देन की बातचीत के लिए प्रयोग करते हैं। कभी कभी बात करते करते क्रोध में भी आ जाते हैं। यहाँ बैठकर व्हाट्सएप पर चैटिंग भी खूब करते हैं और हँसते हैं। कुछ लोगों ने तो मंदिर प्रांगण को अपना ड्राइंग रूम, पब्लिक पार्क या फिर क्लब समझ आपस में गप्पे मारने का स्थान बना लिया है। अधिकांशतः जवान लड़के तो मंदिर की भीड़ में लड़कियों को छेड़ने के उद्देश्य से ही आते हैं। रोज रोज ये सब देखकर मैं थक गई हूँ, इसलिए एकाग्रता बनाकर ईश ध्यान करना अब बड़ा मुश्किल हो गया है। यह सब सुनकर पुजारी जी बोले, आप सही कह रही हैं, परंतु अपना अंतिम निर्णय लेने से पहले जैसा मैं कहता हूँ वैसा कर सकती हो? महिला ने कहा, हाँ कर सकती हूँ, आप बताइए मुझे क्या करना होगा? पुजारी जी ने कहा, पानी से भरे गिलास को लेकर दो चक्कर मंदिर प्रांगण के लगाने हैं, पर इसके साथ साथ एक शर्त भी है कि एक बूंद भी पानी के गिलास की नीचे नहीं गिरनी चाहिए। क्या आप ऐसा कर सकती हैं? यदि हाँ तो अभी करके दिखाओ। महिला ने कहा, पुजारी जी, यह कोई मुश्किल काम नहीं है, मैं अभी करके आती हूँ। थोड़ी देर में महिला ने पुजारी जी के कहे अनुसार मंदिर प्रांगण के दो चक्कर लगा दिए। तब पुजारी जी ने महिला से चार प्रश्न पूछे। नंबर वन, मंदिर प्रांगण में परिक्रमा के समय क्या तुमने किसी को फोन पर व्यापार और लेन देन की बात करते सुना? नंबर टू, क्या तुमने किसी को मंदिर प्रांगण में गप्पे मारते और हँसी मजाक करते देखा? नंबर थ्री, क्या किसी को यहाँ व्हाट्सएप पर चैटिंग करते देखा? नंबर फोर, क्या किसी लड़के को लड़की छेड़ते देखा? महिला ये सारे प्रश्न सुनकर गंभीर होकर बोली, नहीं पुजारी जी, क्योंकि मैंने कि सिर्फ अपने पानी से भरे गिलास पर ही ध्यान रखा कि कहीं पानी नीचे न गिर जाए। इसी कारण परिक्रमा के समय मंदिर प्रांगण में क्या कुछ घटित हो रहा है, मेरा ध्यान बिल्कुल भी उस तरफ नहीं गया। फिर पुजारी जी ने समझाया, जब तुम यहाँ परिक्रमा लगा रही थी तब तुम्हारा पूरा ध्यान गिलास के पानी पर था कि कहीं पानी गिर ना जाए, इसलिए तुमको हाथ में पकड़े गिलास के अलावा कुछ भी दिखाई नहीं दिया। क्या इसका अर्थ समझ में आया? तुमको अपने प्रश्न का उत्तर मिला या नहीं?
इसलिए अब जब भी तुम मंदिर आओ, अपना ध्यान और कहीं नहीं, सिर्फ़ उस परमपिता परमात्मा में ही लगाना। फिर बाहर के कोलाहल, अवांछनीय तत्वों से तुम पूर्ण रूप से अलग हो जाओगी और सर्वत्र ईश्वर ही ईश्वर के दर्शन होंगे। क्योंकि जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तिन वैसी। इस भौतिक संसार में किसी चीज़ का बिना मूल्य दिए कुछ भी प्राप्त नहीं होता है।